इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं comedk के बारे में यार, क्योंकि I think students के रिजल्ट आ चुके हैं comedk के, तो कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जिनको आप टारगेट कर सकते हो। So hi, my name is Arshi Khan and you are watching Student Khabri, जहां हम बात करते हैं आपकी यानी स्टूडेंट्स की। सो यार आज का जो वीडियो है वो comedk पे होने वाला है, राइट। अगर हम comedk की बात करें तो सबसे पहली चीज़ कि जितनी भी टॉप कॉलेजेस, वैसे तो you know पूरे कर्नाटका में एडमिशन्स के लिए होता है, बट स्पेसिफिकली अगर हम सिलिकॉन वैली की बात करें that is Bengaluru. Bangalore में जितनी भी कॉलेजेस हैं which includes Ramaiah, RV, BMS, Dayanand Sagar college of engineering और ऐसे ही विश्वेश्वराया टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी, ऐसे कई सारे कॉलेजेस हैं जो आप comedk पे अप्लाई कर सकते हैं। अब जैसे आज बहुत सारे कॉल्स थे जहां बच्चों ने पूछा कि मेरी 10,000 रैंक है, मुझे कौन से कॉलेजेस मिल सकते हैं, मेरी 8,000 रैंक है, मुझे कौन से कॉलेजेस मिल सकते हैं, मेरी 5,000 रैंक है, मुझे कौन से कॉलेजेस मिल सकते हैं। तो मैं अगेन आपको बता दूं, यहाँ पे मैं इन जनरल कट ऑफ नहीं डिस्कस कर रही हूँ, यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ कि किस रैंक तक अगर आपको CS/IT चाहिए तो टॉप कॉलेजेस जो बैंगलोर के अंदर हैं वो आपको मिल सकते हैं। जिसमें से अगर मैं बात करूं, सिंपल सी चीज़ है कि, uh, just give me a second, uh, तो अगर मैं बात करूं सबसे पहले तो जो टॉप कॉलेजेस में आते हैं that is Ramaiah. यार I think हर बच्चे ने अगर बैंगलोर प्लान किया है तो उसकी पहली प्रेफरेंस रमैया होती है। RV, BMS college of engineering, right, then Dayanand, ये कुछ टॉप के कॉलेजेस हैं, राइट। तो मैं अभी आपको इन जनरल आइडिया देने वाली हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं ऑल इंडिया के जिनको रैंक को ले, अगर आपको इन कॉलेजेस के अंदर CS या IT जैसी ब्रांचेस चाहिए, your rank should be under 1000, right. अगर आप रमैया बोलोगे तो हो सकता है आपकी रैंक 500 के अंदर होनी चाहिए। मैं इन जनरल आपको आइडिया दे रही हूँ, बाकी हम डिटेल्ड वीडियो में बात करेंगे कॉलेजेस पे कि किस रैंक पे कौन सा कट ऑफ है और किस रैंक पे आप कौन सा कॉलेज टारगेट कर सकते हो आने वाली वीडियोस में। पर अगर आपका यह है कि नहीं मुझे आरवी, रमैया, दयानंद सागर या फिर बीएमएस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग चाहिए तो मुझे कितनी रैंक होनी चाहिए, तो एट मैक्सिमम आपकी रैंक 1000 के अंदर होनी चाहिए। Then you have possibility to either get computer science या फिर इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, वहां पे IT की जगह IS होता है जो आपको मिल सकती है। फीस स्ट्रक्चर कॉलेजेस का you know 4 lakh 3 lakh depending upon colleges होता है, पर इसी रैंक में मिल सकती है। अगर आपकी रैंक इससे ज़्यादा है और फिर भी आपको ये कॉलेज या ये कॉलेज या फिर ये कॉलेज या फिर ये कॉलेज चाहिए, then in that case इनके पास एक ऑप्शन होता है that is called management quota, which is very official. In आप इनकी साइट्स पे भी देखोगे तो आपको डिटेल्स मिल जाएगी। एंड कई बार इस सीट को लेने के लिए भी you know you just have to pay too much, which is Just next to imaginable. So yes, अगर आपको टॉप कॉलेजेस में कंप्यूटर साइंस या आईटी चाहिए when it comes to Bangalore, all you need to have rank under 1000 and then you have possibilities कि आप इन कॉलेजेस में एडमिशन ले सकें। अब जिन बच्चों की रैंक 1000 से 2000 है या 2000 से 3000 है, वो इन्हीं कॉलेजेस में लोअर ब्रांचेस के लिए जा सकते हैं, बिकॉज मैंने जो कहीं ना कहीं डिस्कस किया है वो इनकी सीएस या फिर इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ब्रांच के लिए डिस्कस किया है। यार इस बार काउंसलिंग you know कैसी रहेगी, क्या रहेगी, क्या प्रोसेस रहेगा, क्या फॉर्मेट रहेगा, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, all you have to do is go right away subscribe to the channel, because वो सारी इंफॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगी। जिनकी रैंक 5000 से भी और ज़्यादा है या 5000, एक हज़ार, मतलब 2000 से 5000 के अंदर है, वो या तो और लोअर ब्रांचेस या फिर दूसरे कॉलेजेस जैसे कि रमाया यूनिवर्सिटी भी है, वहाँ पे जैन भी है, वहाँ पे अलायंस भी है, वहाँ पे और भी कई सारे ऑप्शंस हैं और कई सारे ऑप्शंस जो इन्हीं के अंदर और नीचे लोअर लेवल पे आते हैं। मैं एक और चीज़ बता दूं, मैंने टॉप 10 कॉलेजेस इन बैंगलोर पे वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं चेक किया है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वो आप जाके चेक कर सकते हो। तो सिंपल सी चीज़ है, काउंसलिंग में अगर हम COMEDK की बात करें तो you know rounds होते हैं। आपको राउंड्स में पहले तो क्या होता था कि फिजिकली जाना पड़ता था, फिजिकली जाने के बाद कहीं ना कहीं आपको सीट अलॉट होती थी, आपका नाम आता था, अगर आप वो सीट पे एलोकेशन लेते थे तो आपको कॉलेज में जाके फीस सबमिट करनी पड़ती थी। कई बार एंड के राउंड में अच्छी अच्छी सीट्स छूटती भी हैं और कई बार अगर आप कम रैंक पे और आप सोच रहे हो कि मैं लास्ट राउंड तक वेट करूँ, हो सकता है तब मेरे चांसेस मिल जाए, तो इसकी कोई पॉसिबिलिटी नहीं होती है। So this was a video on कि अगर आप ये 3-4 कॉलेजेस जो टॉप कॉलेजेस है COMEDK के थ्रू इसको टारगेट करना चाहते हो कंप्यूटर साइंस एंड आईटी, तो आप किस रैंक तक टारगेट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपकी रैंक और ज़्यादा है तो और कौन-कौन से ऑप्शंस हैं, and specially about the cut off of colleges. So this was me Arshi Khan signing off, till then see you with another episode.